बुआ जी आप रुक जाते एक दो दिन, दीदी तो रुकी नहीं। मैंने तो उन्हें भी बहुत कहा था पर वो रुकी ही नहीं। पर आप तो रुक ही जाओ बुआ जी।
हाँ सही कह रही है बहू तू, तेरी ननद तो रुकी नहीं, बहुत जल्दी चली गई। अगर वो रुक जाती थोड़ा तो तुझे भी थोड़ा बहुत घर के बारे में समझा देती। अभी अभी शादी हुई है तेरी, नई नई है तू भी, पर मैं रुक जाती हूँ पाँच छः दिन, भाभी की भी मदद हो जाएगी थोड़ी काम में। भाभी भी अकेली है, अब शादी वाला घर था, काफ़ी काम बिखरा पड़ा है, तो मैं सोच रही हूँ थोड़ा रुक जाती हूँ, थोड़ा काम ख़त्म करा के ही जाऊँगी।
हाँ ये दोनों साड़ियाँ भी कितनी अच्छी है। ये साड़ियाँ तो डालना ही भूल गई मैं अपनी बेटी को। बहू इधर आ जरा, बातों में लग जाती है बस। आए हुए ससुराल में दो दिन नहीं हुए और राम राम सबसे इतनी बातें करती है। एक हमारा समय था जब हमारी शादी हुई थी, तब हम कम से कम दो साल तक लोगों से बात करने में शर्माते थे, और ये आज की बहू दो दिन में ही पूरे घर वालों की हिस्ट्री जान ली।
हाँ बुआ जी आज तो आप रुक ही जाओ।
बहू!
बुआ जी मैं अभी आती हूँ, मम्मी जी बुला रही है। इधर बैठी बैठी क्या करूँगी, किचन का ही कुछ काम कर लेती हूँ, भाभी की भी मदद हो जाएगी, खाना बना लेती हूँ।
हाँ मम्मी जी आपने बुलाया? ये ले बहू, ये साड़ी तेरी बुआ सास को दे दे, ये साड़ी लेके चली जाएगी फिर वो। इस साड़ी के अंदर सौ रुपए का लिफाफा भी है, बोल देना तेरी बुआ सास को वो फूफा जी के लिए है। ले दे दे, लेट हो रहा होगा उन्हें।
अरे नहीं मम्मी जी, बुआ जी तो रुकेगी, उन्होंने कहा है वो पाँच छह दिन रुक के जाएगी।
वो क्यों रुकेगी जब तेरी सगी ननंद ही नहीं रुकी है एक दो दिन? वो इतनी उम्र में बड़ी बुआ यहाँ पर रुककर क्या करेगी? जाएगी वो, तो देना ये साड़ी उसे, वो जाएगी मुझे पता है।
अरे मम्मी जी मैंने भी बुआ जी को कह दिया है रुकने के लिए, और बुआ जी की भी बहुत इच्छा है रुकने की। और वैसे भी ये कौन सी साड़ी दे रहे हो आप बुआ जी को? मम्मी जी मैं जो साड़ियाँ लाई थी अपने मायके से बुआ जी के लिए, वो साड़ियाँ दे दो मुझे, मैं वो दे देती हूँ।
वो साड़ियाँ कितनी सुंदर सुंदर थी, अब इस उम्र में बुढ़ापे में वो सुंदर सुंदर साड़ियाँ पहनेगी तेरी बुआ सास, अच्छी लगेगी क्या वो? बुढ़ापे में जवानी दिखेगी। तेरी ननंद को दे दी वो साड़ियाँ तो मैंने जो तू लाई थी, बड़ी खुश हुई वो साड़ियाँ लेके। तेरी ननंद को बहुत अच्छी लगी वो साड़ियाँ। आगे उसके ससुराल में भी तो वाह वाह होगी कि उसकी भाभी कितनी अच्छी अच्छी साड़ियाँ लेके आई है उसके लिए।
मम्मी जी ये कौन सी बात हुई, वो साड़ियाँ तो मेरी मम्मी ने कहा था कि तेरी बुआ सास को देनी है, फिर बुआ जी मेरे लिए क्या सोचेगी मम्मी जी कि बहू तो कुछ लेकर ही नहीं आई, और वो साड़ियाँ तो मैं बुआ जी के लिए ही लेके आई थी।
वाह बहू, आए हुए तो ये दो दिन नहीं हुए, बड़ी आने लग गई तू तो। मेरे से ऊपर जाएगी क्या तू? मैं बताऊंगी ना किसको क्या देना है, वही देना पड़ेगा।
अपनी मन मर्जी मत चला यहाँ। इतने भारी भारी साड़ियाँ उस बुढ़िया को देगी तू? मम्मी जी ऐसी साड़ी मैं कैसे बुआ जी को दूं? बेचारी अपने ससुराल में भी कैसे दिखाएगी ये साड़ी? शर्म ही आएगी दिखाते हुए। और फिर क्या पहन के जाएगी यहाँ से? अरे मैं बोल रही हूँ ना, तू लेके जा, कुछ बुरा नहीं लगेगा उन्हें। आज नहीं थोड़ी ना ये तेरी बुआ सास, हमेशा से मैं उन्हें ऐसी ही साड़ियाँ देती हूँ। ले पकड़, जा दे दे उन्हें। चलो ठीक है मम्मी जी, दे के आती हूँ।
सब्जी तो काट दी, अब बना देती हूँ।
बुआ जी ये लो साड़ी आपके लिए, ये साड़ी आपके लिए मम्मी जी ने भेजी है। इसमें सौ रुपए का लिफाफा भी है फूफा जी के लिए।
अच्छा, ये साड़ी मेरे लिए और फूफा जी के लिए सौ रुपए। बहू तेरी तरफ से है या भाभी ने दी है?
वो बुआ जी ये सब मुझे नहीं पता, मम्मी जी ने आपको सिर्फ ये साड़ी देने को कहा था।
चल कोई बात नहीं बेटा।
लाखों की शादी की पर बुआ जी को देने के लिए ढंग की साड़ी भी नहीं है।
अच्छा बहू भाभी ने भेजा है तो अच्छी ही होगी साड़ी, कुछ सोच समझ के ही दिया होगा भाभी ने। मायके से कुछ भी मिले बेटी और बहन के लिए सोने का तार ही होता है। चल बहू मैं भी अपना बैग पैक करती हूँ, तैयारी करती हूँ जाने की।
बुआ जी आप दो मिनट बैठो, अभी मत जाओ, मैं भी आई।
भाभी ने बहू के हाथ साड़ी भिजवाकर ये जता जाना चाहिए। मैं ही जिद कर रही थी यहाँ पाँच छः दिन रुकने की, भाभी तो मुझे रखना ही नहीं चाहती। इस एक साड़ी को क्या तो मैं पहन के जाऊंगी और क्या ही ससुराल वालों को दिखाऊंगी। पहन के चली गई तो खाली हाथ जाना पड़ेगा और इसको साथ में ले गई तो मुझे वही पुरानी साड़ी पहन के जानी पड़ेगी। सब बात बनाएंगे फिर। भाभी ने एक साड़ी दी, वो भी ढंग की नहीं दी, क्या तो पहनूं मैं इसको। Then लेन से ही सम्मान का पता चलता है। एक साड़ी दी, वो भी ढंग से नहीं दी। मैंने ही गलत समझा कि मैं तीन चार दिन रुक जाऊंगी यहाँ पर। अपनी बेटी को तो इतना कुछ दिया, मुझे ही समझ जाना चाहिए था कि भाभी मुझे रखना नहीं चाहती। मैं ही जिद करके बैठी हूँ। अब क्या करूँ मैं, ससुराल से तो इतना खर्चा कर दिया मैंने। बहू के लिए चांदी की पायल ले ली, चार चार हजार की तीन साड़ियाँ ले ली। अब एक काम करती हूँ, इस साड़ी को तो क्या ही दिखाऊंगी अपने ससुराल में, बाजार से चार पांच साड़ियाँ ले लेती हूँ, कह दूंगी कि भाभी ने दी है और बहू ने दी है। भाभी का व्यवहार तो पूरी तरह से बदल गया। अपनी बेटी को क्या दिया, कुछ बताया ही नहीं, कुछ दिखाया ही नहीं। गई जब ही देखा था मैंने, कम से कम चार पांच बैग भर के लेके गई थी। इकलौते भतीजे की शादी थी मेरी, एक ही तो बुआ जी हूँ मैं इनकी, फिर भी भाभी मुझे बिल्कुल नहीं मानती।
और बेटा कैसा रहा तेरे ससुराल में? तेरी सास तो देखती रह गई होगी। इकलौते भाई की शादी थी, सोने का हार और पंद्रह साड़ी तो मैंने ही दी और पांच साड़ियाँ तेरी भाभी की तरफ से। अच्छे से बता दिया था ना तो। हाँ क्या बुआ जी अभी जाने वाली है वो, दे रही हूँ मैं उनको एक साड़ी और सौ रुपए। क्या ज्यादा देना पड़ेगा उन्हें, इतनी तो उम्र हो रखी है उनकी। तू पहन आराम से, कितनी अच्छी साड़ियाँ थी ना जो तेरी भाभी से दिलवाई थी मैंने।
हाँ चल रखती हूँ और करती हूँ कुछ काम, बाद में बताना मुझे तेरी सास ने क्या कहा। हम्म, चल ठीक है, रखती हूँ। मम्मी जी। हाँ, हाँ बहू, क्या हुआ? मम्मी जी, बुआ जी को बहुत बुरा लगा, वो दुखी होके जा रही है यहाँ से। मैं उनके लिए ये साड़ी लेके आई हूँ, मैं अपनी तरफ से बुआ जी को ये साड़ी दे देती हूँ। ननद मेरी है, तेरी थोड़ी ना है। आए हुए तेरे को दो दिन नहीं हुए तो मुझसे ऊपर जाके तू मेरी ननद को साड़ी दे रही है। मैं कह रही हूँ उतना कर, कोई दिक्कत हो रही है क्या तेरे? हाँ? मम्मी जी, बुआ जी मेरे लिए पायल और अच्छी अच्छी तीन साड़ियाँ लेके आई थी और मैं उनको कुछ भी नहीं दे पाई। ऐसे तो मुझे देखो बुरा लगता है। मैं जो साड़ियाँ बुआ जी के लिए लेके आई थी वो आपने अपनी बेटी को दे दी। अब मैं ना अपनी तरफ से तो दूंगी साड़ी, मैं क्यों बुरी बनूं मम्मी जी? तेरा बड़ा मन लग रहा है उसके साथ, तेरी सगी ननद है क्या वो? तुझे मन लगाना ही है तो मेरे साथ लगा, तेरी ननद के साथ लगा, तेरी असली ननद के साथ। मेरी ननद के साथ क्यों मन लगा रही है तू? हम्म, दे रही है उसको साड़ियाँ, बड़ी आई। मम्मी जी कपड़ा ही तो है, मैं दो कम पहन लूंगी, पर बेचारी बुआ जी दुखी मन से जा, इसी घर की बेटी वो। मम्मी जी बुरा मत मानना, छोटा मुंह बड़ी बात। आप कौन सा अपनी असली ननद के साथ मन लगा रहे हो? मुझे कह रहे हो ना आप कि मैं अपनी ननद के साथ मन लगाऊं, तो फिर आप भी तो लगाओ, आपकी भी तो ननद लगती है बुआ जी। मम्मी जी माफ करना, पर मैं ना आपसे ऊपर जाकर बुआ जी को ये साड़ी दे के आ रही हूँ, क्योंकि मैं किसी को दुखी नहीं कर सकती। और इकलौती बुआ सास है मेरी, किसी को कपड़े दो तो पहनने लायक तो दो मम्मी जी। भगवान ना करे आप अपने मायके जाओ, आपको भी कोई ऐसी ही हल्की फुल्की साड़ी दे दे, फिर आपका भी ऐसे ही मन दुखी होगा जैसा बुआ जी का हुआ है। इसलिए मम्मी जी आप खुद ही सोचो, मैं जा रही हूँ बुआ जी को साड़ी देने। ये तो बड़ा बोलती है, कल की आई हुई, सब तारीफें ये बटोर लेगी। मेरी ननद क्या सोचेगी कि भतीजा बहू ने तो इतना कुछ दिया और मेरी भाभी ने खाली एक हल्की सी साड़ी। अब मैं क्या करूं, मैं तो बुरी बन जाऊंगी। अब दीदी ससुराल जाके दिखाएगी कि भाभी ने क्या दिया। मैं एक काम करती हूँ, दो अच्छी सी साड़ियाँ दीदी को दे देती हूँ। अब ये बहू इतना जबान लड़ा रही है, पता नहीं कल को मेरी बेटी के साथ कैसा करेगी, जो देखेगी वो ही करेगी। बुआ जी ये मेरी तरफ से आपके लिए।
अच्छा बहू।
हाँ बुआ जी। बहू ने तो आंखें ही खोल दी, ये आजकल की बहुएं तो आते ही अपना राजपाट लेना चाहती हैं। दीदी भी क्या सोचेगी, बहू तो बुरी बना रही है मुझे। बुआ जी अच्छा लगता अगर आप रुक जाते तो।
ये बेटा, अगर भाभी बोले तो रुकूं भी।
अरे दीदी ये दो साड़ी लेके आई थी मैं आपके लिए, जो पहले भिजवाई थी ना बहू के हाथ में साड़ी, वो तो क्या हाथ में आ रखी है। आपके लिए तो ये दो साड़ियाँ मैंने अच्छी सी तैयार कर रखी है। ये देखो कितनी सुंदर साड़ियाँ हैं, आराम से पहनना।
अच्छा ठीक है।
दीदी आपको साड़ियाँ दे रही हूँ, ये मत सोचना कि मैं आपको जाने के लिए कह रही हूँ। आप आराम से पाँच छह दिन रुको, आपके भतीजे की शादी है। हैं? लड्डू वड्डू खाओ आराम से। कपड़े तो इसलिए दिए कि शादी के घर में कपड़े इधर उधर हो जाते हैं। आप तो जाके ये साड़ियाँ अपने बैग में डाल दो और मेरे कमरे में रख दो बैग।
ऐसा क्या भाभी, मैंने तो सोचा विदाई दे रहे हो जाने के लिए। भाभी साड़ियाँ तो बहुत सुंदर है, पहन लूंगी मैं इनको।
और दीदी, जीजा जी के लिए एक चद्दर और इक्कीस सौ रुपए का लिफाफा पड़ा है मेरे पास, आप जाओगे ना तब दे दूंगी आपको। अब तो खुश हो ना दीदी?
हाँ भाभी बहुत।